हेलो फ्रेंट शीमा बिटी यूटूब चैनल में आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए फिर से एक नए नेक डिजाइन की वीडियो लेकर आई हूँ तो देखी इसको बनाना शुरू करते हैं यह हमारी कूर्ती है जिसका तीरा 12 इंच है यह देखी ऐसे 12 इंच है इसके उ इंच ओड़ा फ्यूज पेपर लिया है और इसकी लंबाई आठ इंच है तो देखी इसकी आठ इंच लंबाई है इसको बीच से हम ऐसे फोल्ड कर लेंगी और अब इसके उपर हम मार्किंग करेंगे तो देखी हम 4 इंच पर निशान लगाएंगे और इस साइड से हम 8 इंच पर निशान लगाएंगे इसको हम round shape देंगे क्योंकि यह हमारा round neck रहेगा इसे हम ऐसे round shape देंगे और अब हम इसे cutting कर लेंगे तो देखिए ऐसे round shape में cutting करने के बाद इसे हम fabric के साथ paste कर लेंगे क्योंकि यह हमारा fuse paper है इसे देखी मैंने fabric के साथ paste कर लिया है अब इसके उपर हम गोटा पट्टी लगाएंगे सबसे पहले बिल्कुल हम center वाली पट्टी लगाएंगे क्योंकि जो कुर्ती में हमारी पट्टी थी उसमें भी गोटा पट्टी का ही work है और फिर आदा आदा इंच पर हम और पट्टी लगाएंगे तो देखी नीचे से हमने आदा इंच का space रखा है और उपर इसको ऐसे मिला के लगा देना है नीचे से सभी पट्टियों के बीच में आदे आदी इंच का space रखना है तो देखी पूरे नेक पर हम इसी पर परकार से गोटा पट्टी लगा लेंगे यहां तक तो मैंने एक साइड से गोटा पट्टी लगा दी है अब ऐसे हम दूसरी साइड से लगाएंगे ऐसे ही लगाते हुए हमने पूरे नेक पर दोनों साइड से गोटा पट्टी को लगा लेना है तो देखी फ्रेंट ऐसे जब गोटा पटी लग जाएगी तो उसके उपर हम ट्रेंगल वाला पैटरन बनाएंगे इसके लिए हम पहले से इसके उपर मार्किंग कर देते हैं यह मार्किंग जहाँ पर हमारे फ्यूज पेपर है वहाँ पर करेंगे तो देखी आप मैंने यह दो बाई दो का कपड़ा लिया है इससे हम ऐसे ट्रेंगल बनाएंगे और फिर इनको ऐसे फोल्ड करते हुए हम इसके साथ अटैज करेंगे सभी ट्रेंगल का जो खुला वाला पार्ट है वो आप अपनी साइड रखें और जब हम सेंटर में आ जाएंगे तो हम उसका खुला वाला पार्ट है वो दूसरी साइड रखेंगे तो देखी यहाँ पर हमारा सेंटर है यहाँ से हम जो खुला वाला पार्ट है ट्रेंगल का वो दूसरी साइड रखेंगे देखी आपको इस बात का विशेश ध्यान रखना है सभी ट्रेंगल्स की जो खुले वाले पार्ट हैं वो एकी साइड होने चाहिए ताकि हम जो दूसरा पैटरन बनाएं उसमें कोई प्रोब्लम नहीं आए तो ऐसे हमने सभी ट्रेंगल्स इसके उपर लगा लिए हैं अब हम इसे ऐसे अंदर की साइड फोल्ड करते हुए इसके उपर सिलाई लगाएंगे तो देखी इनको ऐसे फोल्ड कर देना है और उपर से सिलाई लगा लेनी है तो देखी हमने इसके उपर से सिलाई लगा दी है अब हम इसको ऐसे फोल्ड करेंगे बिल्कुल सेंटर से और इसके उपर आल स्पिन लगा लेंगे ताकि यह इधर उदर नहीं हो और आब इसके उपर हम अपने नैक की मार्किंग करेंगे तो देखी इसकी विड़ थमने 4 इंच रखी थी और इसमें हम 1 इंच पर मार्किंग कर लेंगे तो हमारे नैक की विड़ 3 इंच रह जाएगी इस पर देखिए सभी और से हम एक एक इंच पर निशान लगा लेंगे और इसे हम ऐसे राउंड सेप में मिला देंगे देखिए हमारे नैक की विड़ तीन इंच है और ऐसे लंबाई शाड़े छाइंच है अब इसे हम कटिंग कर लेंगे तो देखिए इस टाइप से हमारा पैटर्न बन गया है अब इसे हम अपनी कूर्टी के साथ अटेच करेंगे तो देखिए इसे हमने बिल्कुल सेंटर में रखना है और वो भी उल्टी वाली साइड कर रखके हमने सिलाई लगानी है इस साइड नहीं रखना ऐसे रखना है और फिर हमने सिलाई लगानी है देखिए सिलाई लगाते हुए हमने बिल्कुल बराबर मार्जन रखना है ताकि हमारी जो पट्टी है वो चोड़ी वीड़ी नहीं हो हमने इस बात का विशेश ज्यान रखना है कि हमने लगाते हैं मार्जन बिल्कुल बरावर बरावर रखना है और बारिक चाल से लगानी है देखी फ्रेंट जो ये पट्टी वाले नेक के डिजाइन होते हैं ये नेक कट करने के बाद बिल्कुल वो पट्टी रह जाती है नीचे वो ज़्यादा सुन्दर नहीं लगते इसलिए आप इनके उपर कुछ अच्छा सा पैटरन बना के लगाएं तो ये नेक का डिजाइन और भी सुन्दर लगे तो इसलिए मैंने ये डिजाइन इस पर बनाया है आप भी इस परकार का डिजाइन जरूर ट्राइ करें देखी कट करने के बाद छोटे-छोटे कट्स के निसान लगा लेंगी और फिर पट्टी को पलट कर इसके उपर से सिलाई लगा देंगी जो हमने पहले वाली सिलाई लगाई थी ठीक उसी के उपर से हमने सिलाई लगानी है ताकि दूर से देखने पर दिखाई भी नहीं दे कि हमने दो-दो सिलाई लगाई है तो देखी जो ये पट्टी थी उसमें हमारा जो NICK का पैटरण है यह बिल्कुल मेच भी हो जाएगा क्योंकि इसमें भी गोटा-पक्ती का वर्क था और जो हमने पैटरन बनाया है उसमें भी हमने गोटा पट्टी का यूज किया है और जो हमारे नैक पर सीधी सी पट्टी दिखाई देती वह भी नहीं रहेगा एक अच्छा सा नैक बनके रड़ी होगा तो आप इस परकार जरूर ट्राइ करें यदि आपकी कुर्ती पर सीधी पट्टी लगी हुई आई है तो आप देखिए हमने इस परकार की मोती लिए हैं मोतियों का साइज आप अपने हिसाब से ले सकते हैं और जो यह ट्रैंगल्स बनाए थी इनको ऐसे प्लट कर सुई धागे की हेल्प से एक-एक मोती लगा लेंगी जिससे हमारा पैटरन और भी अच्छा बनके रड़ी हो होगा तो देखिए पहली वाली पर तुम्हें कोई मोती नहीं लगा रही हूं क्योंकि यह हमारी सिलाई में जाएगी और दूसरे वाले ट्रैंगल को हम प्लट कर इस पर मोती लगाएंगे देखिए मोती की सायता से हम इसे अच्छे से पक्का कर लेंगे ऐसे हमने सभी को प्लट प्लट कर इनके उपर एक-एक मोती लगाना है देखिए फ्रंट मोती का साइज और कलर आप अपनी कुर्टी का जो पैटरन है उसकी इसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं यदि आपकी कुर्टी के पैटरन में छोटे मोती लगे हुए है या कलरड है तो आप वो यूज करें जो आपकी कुर्टी में जो पट्टी है उसकी इसाब से यूज करेंगे तो बहुत सुंदर लगेगा तो देखी सभी ट्रेंगल्स को मैं ऐसे ही फोल्ड करते हुए और सभी पर एक-एक मोती लगा दूँगी देखी मैंने यहां तक लगा दिये है तो देखी इस साइड भी हम जो लास्ट का है उसके पर मोती नहीं लगाएंगे क्योंकि वो हमारी सिलाई में जाएगा दूसरी साइड भी हमने एक पर मोती नहीं लगा था तो ऐसे हमने इस साइड भी इसके उपर मोती नहीं लगाना है इसको ऐसे ही सिलाई लगाके अटेच कर देना है और फिर धागे को कट कर लेना है तो फ्रेंड्स आपको हमारी यह कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं यदि अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबा ले और तक वीडियो देखने के लिए थेंक्यू सो मुच मिलते है किसी नेक्स्ट वीडियो में